हेलो बच्चों, आपका STUON में स्वागत है। मैं आपका टीचर Dheeraj Kumar। मैंने अपना B.Tech NIT Srinagar से किया है और अब तक 25,000 बच्चों को पढ़ा चुका हूँ। लगभग 15 सालों से मैं पढ़ा रहा हूँ। बहुत सारे मेरे बच्चे इस समय आईआईटी से या एनआईटी से B.Tech कंप्लीट कर चुके हैं या B.Tech कर रहे हैं। अगली बारी है आपकी। आज आपको हम लोग मैथमेटिक्स शुरू करते हैं, एंजॉय करिए।
हम लोग स्ट्रेट लाइन कर रहे थे। स्ट्रेट लाइन में हम आज लोग Family of Straight Line देखेंगे। Family of Lines देखो पहले होता क्या है। Family of Lines नाम से देखे आप सब लोग समझते होंगे, जैसे फैमिली अगर टर्म यूज हो रहा है, जैसे मान लो कोई परिवार है, मम्मी हो गए, पापा हो गए, दो बच्चे हो गए मान लो, ठीक, तो ये एक फैमिली हो गया। अच्छा, दोनों बच्चे जो हैं उनका कॉमन प्रॉपर्टी क्या है? उनका कॉमन प्रॉपर्टी है कि उनके मम्मी पापा सेम है, ठीक। उसी तरीके से Family of Lines होता है। Family of Lines का मतलब होता है कि बहुत सारे लाइन जो एक कॉमन प्रॉपर्टी को शो करे। अगर डिफिनीशन लिखना हो तो लिख सकते हैं, Family of Lines होता क्या है? Infinitely many lines having a common property, infinitely many lines having a common property are called Family of Lines. Family of Lines का डेफिनेशन क्या होगा? Infinitely many lines having a common property, ठीक। दो तरह के Family of Lines होते हैं। पहला होता है Family of Parallel Lines, Family of Parallel Lines. अगर बहुत सारे इनफाइनाइटली मेनी लाइंस अगर पैरेलल है, बहुत सारे लाइन मान लो इस तरह का पैरेलल है, तो इन सारे लाइन का कॉमन प्रॉपर्टी क्या है? कॉमन प्रॉपर्टी है कि एक गिवन लाइन के सारे पैरेलल है। मान लो ये गिवन लाइन है, ये गिवन लाइन है y बराबर mx प्लस c, तो ये सारे लाइन इसके पैरेलल है। और अगर y बराबर mx प्लस c के पैरेलल लाइन के इक्वेशन लिखना है तो क्या लिखेंगे? Y बराबर mx प्लस लैम्डा। अरे कांस्टेंट बस बदलता है, स्लोप वही रहता है, और लैम्डा यहाँ कोई भी रियल नंबर है। तो लैम्डा के डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू के लिए इनफाइनाइटली मेनी लाइंस आएगा, लेकिन सारे लाइन का कॉमन प्रॉपर्टी है कि वो इस गिवन लाइन के पैरेलल है, तो इसको कहते हैं Family of Parallel Lines. ठीक है sir, Family of Parallel Lines समझ में आया? अगर कोई गिवन लाइन है उसके पैरेलल लाइन हम लोग लिख सकते हैं y बराबर mx प्लस लैम्डा। तो यहाँ लैम्डा के लिए अलग अलग वैल्यू के लिए, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू के लिए इनफाइनाइटली मेनी लाइंस आ सकता है, क्योंकि लैम्डा कोई भी रियल नंबर हो सकता है। दूसरा होता है Family of Concurrent Lines, तो समझते हैं हम लोग। सेकेंड होता है Family of Concurrent Lines.
नाम से क्लियर है कि कॉन्करेंट लाइंस, कल ही पढ़े थे हम लोग, कॉन्करेंट लाइंस का मतलब सारे लाइन एक ही पॉइंट से पास हो। तो इसमें होता क्या है, अगर आपको दो गिवन लाइन हो L1 और L2, मान लो कि एक गिवन लाइन है L1 equal to zero, line के इक्वेशन का नाम दिया है L1 equal to zero, दूसरा गिवन लाइन है L2 equal to zero, ठीक, ये दोनों क्या है, गिवन लाइन है। अब इसके इंटरसेक्शन पॉइंट से अगर आपको लाइन कहे, कहे कि ड्रॉ करो, तो कितने लाइन ड्रॉ कर सकते हो इंटरसेक्शन पॉइंट से? इस पॉइंट से इनफाइनाइट लाइन ड्रॉ हो सकता है अभी, देखो बहुत सारे, लेकिन सारे लाइन का कॉमन प्रॉपर्टी है कि सारे लाइन L1 और L2 के इंटरसेक्शन पॉइंट से जा रहा है और सभी एक ही पॉइंट से जा रहा है, इसीलिए इसको बोलते हैं कॉन्करेंट लाइंस। ठीक, तो ये बात सबको समझ में आया कि फैमिली ऑफ कॉन्करेंट लाइंस क्या होगा। फैमिली ऑफ कॉन्करेंट लाइंस का मतलब दो गिवन लाइन L1 बराबर जीरो और L2 बराबर जीरो, इसके इंटरसेक्शन पॉइंट से जाने वाले जो लाइन होगा उसे फैमिली ऑफ कॉन्करेंट लाइंस बोलते हैं। ठीक है सर। अच्छा, अब जितने भी, जैसे पिछले बार हम लोग y बराबर mx प्लस सी के पैरेलल लाइन y बराबर mx प्लस लैम्डा लिख दिए, मतलब फैमिली ऑफ लाइन क्या लिखे, y बराबर mx प्लस लैम्डा। अगर इस केस में आपको फैमिली ऑफ कॉन्करेंट लाइंस का इक्वेशन अगर बताना हो तो इसमें देखो हम लोग बताते हैं, ये सारे जो फैमिली ऑफ कॉन्करेंट लाइंस है इसका इक्वेशन होता है lambda L one plus mu L two बराबर जीरो। ये कहां से आ गया? लैम्डा और म्यू यहां कोई भी रियल नंबर हो सकता है। अगर दो गिवन लाइन L1 बराबर जीरो और L2 बराबर जीरो है, इसके इंटरसेक्शन से कोई लाइन जाएगा और कितने लाइन जाएगा, इनफाइनाइट लाइन जा सकता है, क्योंकि दो पॉइंट्स के इंटर, दो लाइन के इंटरसेक्शन पॉइंट से इनफाइनाइट लाइन जाता है। ठीक है सर, तो उन सारे लाइन के equation lambda L one plus mu L two बराबर जीरो होता है। लैम्डा और म्यू कोई भी रियल नंबर ले सकते हैं। इसको अगर कोई सोचे कि आखिर ये आया कैसे, तो सुनो ध्यान से। ये मान लो इंटरसेक्शन पॉइंट है एक्स वन वाई वन, या मान लो चलो ये ए नाम है इसका, ए का कोऑर्डिनेट है एक्स वन वाई वन। अच्छा, एक्स वन वाई वन किसके ऊपर है? एल वन के भी ऊपर, एल टू के भी ऊपर। क्यों? क्योंकि इंटरसेक्शन पॉइंट है। अच्छा, मतलब अगर X one Y one L one में रखेंगे तो क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, मतलब जीरो बनाएगा, और एल टू में भी रखेंगे तो जीरो बनाएगा। तो एक्स वन वाई वन इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। मतलब ये जो हम लोग लिखे हैं lambda L one plus mu L two बराबर जीरो, ये एक्स वन वाई वन से जाएगा और ये इनफाइनाइट लाइन होगा, क्योंकि लैम्डा और म्यू रियल नंबर है, अलग अलग वैल्यू रखते जाओ, लाइन आता जाएगा और फैमिली ऑफ लाइंस बन जाएगा। देखो जैसे कोई सोचा लैम्डा वन रख दे, म्यू को टू रख दे, तो एक देखो लाइन बन गया, लैम्डा की जगह वन रखेंगे, म्यू की जगह टू रखेंगे, ये एक लाइन आएगा। एल वन और एल टू दो लाइन के इक्वेशन दिया रहेगा। ऐसे ही देखो जितने भी लैम्डा म्यू का वैल्यू रखते जाएंगे लाइन आता जाएगा, इनफाइनाइट लाइन आ सकता है, तो इसको Family of Lines बोलते हैं। ठीक, बल्कि Family of Lines कहना ज़्यादा सही नहीं होता। Family of Lines तो दो प्रकार के होते हैं, आपको बताए हैं। इसको Family of Concurrent Lines बोला करो, Family of Concurrent Lines। ठीक है सर, तो आपको ये बात लिखना हो तो लिख सकते हैं, equation of family of concurrent lines, equation of family of concurrent lines passing through point of intersection of L1 बराबर जीरो एंड L2 बराबर zero. Equation of family of concurrent lines passing through point of intersection of L1 बराबर जीरो एंड L2 बराबर zero are lambda L1 plus mu L2 बराबर जीरो। इसको नोट कर लें, लैम्डा और म्यू क्या होता है, कोई भी रियल नंबर। ठीक है सर, तो ये Family of Concurrent Lines का कहानी हुआ। कभी-कभी दुनिया वाले देखो इसको ऐसे भी लिखते हैं, lambda L one mu L two बराबर जीरो, लैम्डा से डिवाइड कर दो तो ये mu by lambda L two, और म्यू बाई लैम्डा भी एक कांस्टेंट है तो इसका नया नाम दे देते हैं के, तो ये बन जाएगा L one plus K L two बराबर जीरो। यहाँ के क्या है, कोई real number, L one plus K L two बराबर जीरो। तो यहाँ पे जो दो वेरिएबल पहले हम लोग देख रहे थे लैम्डा और म्यू, अब देखो बस एक ही वेरिएबल है के, तो ज़्यादातर हम लोग यही लिखेंगे जो सेकंड वाला अभी बताए हैं कि दो लाइन के इंटरसेक्शन पॉइंट से तीसरा लाइन जाता हुआ दिखे तो उसका इक्वेशन लिखना, पहला लाइन प्लस के या लैम्डा जो भी लिखना हो, पहला लाइन प्लस के एल टू बराबर जीरो, तो L one plus K L two बराबर जीरो। ठीक है सर, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम आता है, देखो क्या प्रॉब्लम है। L one plus K L two बराबर जब जीरो लेते हैं हम लोग तो फैमिली का एक मेंबर छूट जाता है। यहां से सारे मेंबर आते हैं, यहां से एक मेंबर छूटता है। वो मेंबर कौन सा होगा? जैसे यहां से ये बताओ, जैसे मान लो अभी मैं एग्जांपल जब आज पढ़ाना शुरू किया हूं तो क्या दिया हूं, जैसे मम्मी पापा हो गए, उनके दो बच्चे हो गए, तो ये एक फैमिली हो गया। मतलब जो फैमिली के सारे मेंबर है सबको काउंट करना है। ठीक, तो अगर आपको Family of Lines लिखना है, Family of Lines, तो सारे मेंबर होने चाहिए। सारे मेंबर का एल वन और एल टू भी आता है, एल वन एल टू भी। तो अरे यार हम लोग बस ये देख रहे हैं कि कॉन्करेंट लाइंस होना चाहिए और बहुत सारे लाइन जो एक ही पॉइंट से पास हो। तो एल वन एल टू भी तो यार ये इसी पॉइंट से जा रहा है, तो एल वन एल टू भी फैमिली का मेंबर है, वो भी आना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम देखो क्या आता है, यहां से के के किसी भी रियल नंबर के लिए वैल्यू के लिए एल टू बराबर जीरो कभी नहीं आ पाएगा। जैसे कोई सोचे के को अगर जीरो रखें, के अगर जीरो रखते हैं तो एल वन बराबर जीरो आ रहा है, लेकिन सोचो के के कोई भी वैल्यू के लिए एल टू बराबर जीरो आ पाएगा? नहीं आएगा।
यहां से लेकिन देखो आएगा, लैम्डा जीरो अगर रखते हैं, लैम्डा जीरो रखते हैं तो एल टू बराबर जीरो आएगा, म्यू जीरो रखते हैं तो एल वन बराबर जीरो आएगा। मतलब यहां से तो दोनों आ रहा है, एल वन एल टू भी आ रहा है, लेकिन यहां से एक लाइन छूट जाता है, ये ध्यान दीजिएगा। तो अगर आपको फैमिली का कंप्लीट लिखना है, सारे मेंबर को लिखना है, अलग से एल टू बराबर जीरो को भी लिख दो, ये कंप्लीट होता है family of lines. L one plus K L two बराबर जीरो यूनियन एल टू बराबर जीरो। क्यों एल टू लिखें? क्योंकि एल टू भी फैमिली का मेंबर है और यहां से एल टू नहीं आएगा, तो फैमिली को कंप्लीट करने के लिए एल टू को अलग से लिख दिया। ठीक है सर। वैसे ये सब बहुत, अ, इंपॉर्टेंट बात नहीं है, इंपॉर्टेंट बात बस ये सीखिए आप कि दो लाइन के इंटरसेक्शन से कोई तीसरा लाइन जाए तो उसका इक्वेशन लिखेंगे, पहला लाइन प्लस लैम्डा या प्लस के दूसरा लाइन बराबर जीरो। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। वही बात लिखा है जो आपको बता रहे थे, पढ़ लो। The equation of family of straight line passing through the point of intersection of two given lines. The equation of family of line passing through point of intersection of, पहला लाइन का इक्वेशन दे रखा है ये, दूसरे लाइन का इक्वेशन दिया है, तो जो दोनों के इंटरसेक्शन से जाएगा, पहला लाइन प्लस के दूसरा लाइन बराबर जीरो। सही है सर। दो लाइन के इंटरसेक्शन से तीसरा लाइन जाए तो इक्वेशन पहला लाइन प्लस के दूसरा लाइन बराबर जीरो। ठीक, वही बात है यहाँ पे। नेक्स्ट, फैमिली ऑफ लाइन से, फैमिली ऑफ लाइन से हम लोग किसी पैरेललोग्राम के डायगोनल का इक्वेशन बता सकते हैं। कैसे, चलो इसको सीखते हैं हम लोग। मान लो एक पैरेललोग्राम है, ये मान लो एक पैरेललोग्राम है, इसके साइड का इक्वेशन हमें दिया है A x plus B Y plus C बराबर जीरो। अगला है A x plus B Y plus C dash बराबर जीरो। अगला है A dash X B dash Y plus D dash बराबर जीरो या प्लस डी बराबर जीरो, और ये है A dash B dash plus D dash बराबर जीरो। ठीक है सर, इन चारों साइड से एक पैरेललोग्राम फॉर्म हो रहा है। अब हमें इसके डायगोनल का इक्वेशन बताना है, मतलब ये वाला लाइन का इक्वेशन। इसका नाम यू एन डाल दिया है, इसका नाम you to मान लो डाल देते हैं, इसका नाम you three, मतलब ये लाइन के इक्वेशन का नाम you three है और कोई इसमें नया काम नहीं कर रहे हैं। इसका नाम you four. ठीक, अब जो ये डायगोनल है ये इन दोनों लाइन के देखो इंटरसेक्शन पॉइंट से जा रहा है, सही बात है, अरे इस लाइन और इस लाइन के इंटरसेक्शन से जा रहा है, तो दो लाइन के इंटरसेक्शन से अगर कोई लाइन जाएगा तो उसका इक्वेशन क्या होगा, पहला लाइन प्लस लैम्डा दूसरा लाइन बराबर जीरो। ठीक है सर, तो इस लाइन का जो इक्वेशन होगा, इस लाइन का नाम चलो डाल दिए ए बी सी डी। तो equation of A C ये होगा u one plus lambda या प्लस के, ये आपके ऊपर है, जो लिखना हो लिख सकते हो, यू फोर बराबर जीरो, सही है ना, U one plus K U four बराबर जीरो, इन दोनों के इंटरसेक्शन से जा रहा है तो इक्वेशन लिख दिए, ठीक। सेम लाइन देखो इन दोनों के भी इंटरसेक्शन से जा रहा है, सही बात है यार, देखो सी से जा रहा है सेम लाइन। अच्छा, तो सेम लाइन का इक्वेशन, इक्वेशन आप ए सी ये भी होना चाहिए, क्या होना चाहिए, you three plus के के जगह आप कुछ दूसरा कांस्टेंट डाल दो, के डैश चलो डाल दिए, यू टू बराबर जीरो, सही है sir, U three plus K dash U two बराबर जीरो। अब अगर हम लोग के और के डैश का ऐसा वैल्यू पा सके, के और के डैश का ऐसा वैल्यू अगर पाए जिसके लिए ये सेटिस्फाई हो जाए, जिसके लिए ये सेटिस्फाई हो जाए, तो फिर ये डायगोनल का इक्वेशन दे देगा। तो मतलब अगर हम लोग सोचो, अगर ऐसा कुछ लेते हैं, इन दोनों को अगर के और के डैश को बराबर अगर करें, मतलब ये समझने के लिए सिर्फ बता रहे हैं, U one by U four और यहां से के डैश का value minus U three by U two, तो किसी न किसी वैल्यू के लिए U one U two minus U three U four zero आएगा, U one U two minus U three U four क्या आएगा, जीरो। और you one you to देखो ये दोनों साइड का मल्टीप्लाई है और ये दोनों साइड का मल्टीप्लाई उसको घटा के आया है ये यू वन यू टू, इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे, मन की आंखों से सोचो, मन की आंखों से, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट आएगा ए ए डैश और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट आएगा ए ए डैश, मतलब हो जाएगा कैंसिल। उसी तरह वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट बी बी डैश, यहाँ भी B B dash cancel. X Y का टर्म गुणा करके देखो, जो यहाँ आएगा वही यहाँ आएगा, कैंसिल हो जाएगा। मतलब ये जो U one U two minus U three U four है, ये एक लाइन देगा, ये क्या देगा, एक लाइन देगा। अच्छा, और ये जो लाइन है ये ए और सी से जा रहा है, कैसे पता चला, चेक करो। देखो ए किसके किसके ऊपर है, यू वन और यू फोर के ऊपर, तो ए यू वन को सेटिस्फाई करेगा और यू फोर को सेटिस्फाई करेगा, मतलब जीरो बनाएगा, जीरो माइनस जीरो, जीरो बराबर जीरो। अच्छा, सी किसके ऊपर है, यू टू और यू थ्री के ऊपर, यू टू में रखेंगे सेटिस्फाई करेगा और यू थ्री में रखेंगे सेटिस्फाई करेगा, जीरो बराबर जीरो ये भी दे रहा है। मतलब ये कंफर्म हो गया कि ये ए और सी से जा रहा है। और दूसरा बात ये कंफर्म हो गया कि ये लाइन है, तो दो पॉइंट से कितने लाइन जाता है, एक ही लाइन जाता है, तो इसका मतलब यही होगा कि इसका इक्वेशन एसी का इक्वेशन, सही है। ये प्रूफ कोई जरूरत नहीं है, आगे से आप याद रखिएगा, कभी अगर पैरेललोग्राम हो, रोम्बस हो, स्क्वायर हो और रेक्टेंगल हो, इसके डायगोनल का इक्वेशन लिखना हो और साइड का इक्वेशन दिया हो, तो करेंगे क्या, जो एडजेसेंट साइड है उसके इक्वेशन को मल्टीप्लाई करके घटा दो, आपको डायगोनल का इक्वेशन मिल जाएगा। देखो वही हुआ है, इन दोनों अगल बगल वाला जो साइड है उसको मल्टीप्लाई करके क्या करना है, घटाना है, डायगोनल का इक्वेशन मिल जाएगा, याद रखिएगा। इसी तरह का मान लो कोई पूछे सर दूसरे डायगोनल का इक्वेशन बताइए, तो दूसरे डायगोनल अब देखो कौन कौन का मल्टीप्लाई कर चुके हैं, यू वन यू टू का और यू थ्री यू फोर का, कौन बचा कॉम्बिनेशन, अगल बगल का ही मल्टीप्लाई करना होता है, तो U one U four minus U one U four minus U two U three, ये हो जाएगा बी डी का इक्वेशन, ये इसका equation U one U four minus U two U three बराबर जीरो। आया बात समझ में सबको? क्या बताए हैं, कभी भी अगर डायगोनल का इक्वेशन लिखना हो तो जो एडजेसेंट साइड का इक्वेशन है उसको मल्टीप्लाई करके घटा दो, डायगोनल का इक्वेशन मिल जाएगा। बस जो भी इक्वेशन लिखो एक बार चेक कर लो कि यार वो उन दोनों से पास हो रहा है कि नहीं, बी और डी से। जैसे ये जो इक्वेशन लिखे हैं ये ए सी से आपको दिखा दिए पास हो रहा है, उसी तरह इसको चेक कर लो ये भी बी डी से पास होगा। ठीक है सर, बस किए क्या, देखो इक्वेशन आप ए सी लिखे हैं दो तरीके से और फिर दोनों से के और के डैश को, मैं बस ये दिखाना चाह रहा था कि दोनों से कांस्टेंट बराबर होगा ये नहीं करना चाह रहा हूं, दोनों से किसी न किसी वैल्यू के लिए ये दोनों बराबर होगा ये करना चाह रहा हूं, और जिसके लिए भी बराबर होगा तो ये इक्वेशन देगा और ये इक्वेशन अगर देगा तो वो एसी का इक्वेशन ही बन जाएगा क्योंकि ए और सी से पास हो रहा है। याद रखिएगा डायरेक्ट। ठीक है सर, चलो आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन ट्राई करेंगे, example, if A B C are in AP then A X plus B Y plus C बराबर जीरो रिप्रेजेंट क्या करेगा। ए बी सी एपी में दिया है और आपसे ये कह रहा है कि ये लाइन क्या रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है सर, तो ए बी सी एपी में दिया है तो एपी में तीन नंबर है, ए बी सी अगर एपी में है तो यहां से हम लोग लिखेंगे टू बी बराबर ए प्लस सी, अगर सही से लिखो तो आएगा A minus two B plus C बराबर जीरो, और लाइन का इक्वेशन दिया है A X plus B Y plus C बराबर जीरो। सही है सर। अब हमें ये पूछ रहा है कि लाइन क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये कंडीशन दिया है। तो एक काम करो, जो कंडीशन हमें दिया है यहां से ए का, बी का या सी का किसी एक का वैल्यू निकालो और लाइन के इक्वेशन में रख दो। चलो हम लोग सी का या किसी का भी वैल्यू, चलो सी का ही निकालते हैं। सी का वैल्यू निकालेंगे तो आएगा कितना, टू बी माइनस ए, और लाइन में रख दो। तो A X plus B Y C के जगह टू बी माइनस ए, ए के साथ देखो क्या आया एक्स माइनस वन, ए के साथ देखो एक्स माइनस वन और बी के साथ आया वाई प्लस टू। अगर हम लोग फैमिली ऑफ कॉन्करेंट लाइन जो अभी पढ़े हैं उसमें आपको अभी याद होगा कि फैमिली ऑफ कॉन्करेंट लाइन का इक्वेशन क्या बताए हैं, lambda L one plus mu L two बराबर जीरो। मतलब अगर कभी इस तरह का इक्वेशन मिल जाए lambda L one plus mu L two बराबर जीरो, तो वो family of concurrent lines represent करेगा। अच्छा, अब लैम्डा और म्यू के जगह ए और बी आ गया तो नया सवाल हो गया वो। अरे ए और बी भी यहाँ कोई कांस्टेंट होगा, जैसे वहां कोई रियल नंबर था, ये भी कोई रियल नंबर है भाई। तो देखो ये लैम्डा का काम कर रहा है, ये एक लाइन है L one mu L two बराबर जीरो, मतलब कुछ इसी तरह का ही है। तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है फैमिली ऑफ कॉन्करेंट लाइंस। तो B answer is the right answer. सही। इसमें एक क्वेश्चन आपसे और पूछता है।
वो क्वेश्चन ये होता है कि ये जो family of concurrent lines represent होगा, हमेशा ऐसे लिखता है कि इतना represent family of concurrent lines, और फिर ये लिखता है कि ये हमेशा एक फिक्स्ड पॉइंट से पास होगा, उसका कोऑर्डिनेट बताओ। तो अभी जो हम लोग देखे थे lambda L one plus mu L two, L one और एल टू के इंटरसेक्शन पॉइंट से जाने वाला Family of Lines होता है। तो यहां भी देखो ये एल वन है एक्स माइनस वन बराबर जीरो और वाई प्लस टू बराबर जीरो एल टू है। तो पॉइंट क्या मिलेगा, पॉइंट मिलेगा वन कामा माइनस टू, मतलब एक्स आएगा वन, वाई आएगा माइनस टू, तो सारे लाइन वन कामा माइनस टू से पास होंगे। अगर ये पूछे कि Family of concurrent Lines किस पॉइंट से पास होगा, तो आंसर क्या बताओगे, वन कामा माइनस टू। क्लियर हो गया सबको? एक जुगाड़ शॉर्टकट तरीका सीखो, इतना आपको करने का जरूरत ही नहीं, जो आपको सिखा रहे हैं शॉर्टकट तरीका सीखो, एक लाइन में आंसर बताओगे। देखो को हटाते हैं, ध्यान से समझो। देखो अगर कभी लाइन का इक्वेशन आपको पता हो और जो भी वहां कांस्टेंट रहे कोफिशिएंट जो भी है उसमें एक रिलेशन पता हो, उसमें क्या पता हो, एक रिलेशन, और आपको अगर ये पूछे कि Family of Lines किस पॉइंट से पास होगा उसका कोऑर्डिनेट, तो उसके लिए शॉर्टकट तरीका सीखो, कांस्टेंट को बनाओ सेम, याद रखिएगा मंत्र, कांस्टेंट को बनाओ सेम, उसके बाद फिर कंपेयर करके देखो x के जगह क्या आ रहा है, y के जगह क्या आ रहा है, उसी पॉइंट से पास होता है। तो कांस्टेंट देखो बना लिए सेम, ये रिलेशन दिया था, कांस्टेंट सेम बना लिए। अब कंपेयर करो, x के जगह वन, y के जगह माइनस टू, तो सारे लाइन वन कामा माइनस टू से पास होगा। और अगर आपको याद होगा तो पिछले मेथड से भी यही आंसर आया था, वन कामा माइनस टू। कितना आसान हो गया, इतना आपको लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगा। क्या बताए हैं, कांस्टेंट को बनाओ सेम, फिर कंपेयर करके देखो x और y के जगह क्या आ रहा है, वह उसी पॉइंट से पास होता है। ये यार ब-, आगे भी बहुत जगह हो जाएगा, जब आगे हम लोग कर्व पढ़ने लगेंगे, सर्कल, पैराबोला, इलिप्स, हाइपरबोला, तो ये टर्म याद रखना। क्या बताए हैं कि अगर कहीं ऐसा लिखा है कि ये हमेशा एक फिक्स्ड पॉइंट से पास हो रहा है, ये, ये लाइन कि ये हमेशा एक फिक्स्ड पॉइंट से पास हो रहा है, तो तुरंत दिमाग में आपको स्ट्राइक करना चाहिए कि ये Family of Lines का सवाल है, Family of Lines, ठीक। और वो फिक्स पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालना हो तो यही काम करना, एक कांस्टेंट में रिलेशन ढूंढ लेना, फिर जो भी लाइन में कांस्टेंट रहेगा और जो रिलेशन है उस कांस्टेंट को सेम बनाओ, फिर कंपेयर करके एक्स और वाई की जगह देखो, हमेशा उसी पॉइंट से पास होता है। क्लियर कंसेप्ट? आगे बढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो, सेम उसी तरह का है, A square nine B square six A B plus four C square, ये एक रिलेशन दिया है और लाइन हमेशा एक फिक्स्ड पॉइंट से पास होगा, देखो ये लिखा है, उसका कोऑर्डिनेट पूछ रहा है। एक रिलेशन आपको दिया है और लिखा है कि लाइन हमेशा फिक्स्ड पॉइंट से पास होगा, उसका कोऑर्डिनेट बताओ। एक मिनट समय लेकर ट्राई करें आप।
हमें क्या बनाना है, एक रिलेशन एबीसी में, और लाइन तो दिया ही है एक्स वाई और एबीसी के टर्म में, तो कांस्टेंट सी सी को सेम बना के कंपेयर कर लेंगे, फिक्स पॉइंट आ जाएगा। तो यहाँ से रिलेशन अगर ढूंढना है, A square nine B square six A B को एल एच एस साइड ले आओ, फोर सी स्क्वायर, तो ये बन जाएगा ए माइनस थ्री बी का होल स्क्वायर बराबर फोर सी का होल स्क्वायर मतलब टू सी का होल स्क्वायर बन जाएगा। फोर सी स्क्वायर कि-, कितना होगा, टू सी का होल स्क्वायर, ठीक। दोनों साइड होल स्क्वायर है तो हटाएंगे, प्लस माइनस टू सी आ गया। एक साइड लाओ तो एक लाइन, एक रिलेशन मिलेगा A minus three B minus two C, plus लेने पे ना, और माइनस अगर लेते हैं तो प्लस टू सी आएगा। अब कांस्टेंट देखो है सी, तो यहां भी कांस्टेंट को पहले सी बनाओ, तो माइनस टू से कर देते हैं डिवाइड, इसको क्या कर देते हैं माइनस टू से डिवाइड, तो minus A by two minus minus plus, minus two से डिवाइड करेंगे तो प्लस सी आ जाएगा, ठीक सर। इस वाले को टू से डिवाइड कर दो, A by two three by two B plus C, देखो कांस्टेंट बन गया सेम। कंपेयर करो, एक्स के जगह माइनस वन बाई टू, वाई के जगह थ्री बाई टू, तो लाइन हमेशा minus one by two comma three by two से पास होगा, ठीक सर। उसी तरह सेकंड वाला देखो, कांस्टेंट बन गया सेम, कंपेयर करो, एक्स के जगह वन बाई टू, वाई के जगह माइनस थ्री बाई टू, तो इस क्वेश्चन में दो आंसर मिलेगा, क्योंकि दो रिलेशन मिल रहा है, दो रिलेशन मिलने का मतलब दो आंसर भी आएगा। समझ में आ गया सबको? बहुत ही आसान तरीका। अगर आपको कोई रिलेशन दिया है तो रिलेशन से जो भी रिलेशन दिया रहेगा कुछ इस फॉर्म में बनाओ, फिर कांस्टेंट को सेम बनाओ, फिर कंपेयर कर दो, खत्म हो गया सवाल। क्लियर क्लियर क्लियर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एग्जाम्पल ट्राई करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम्पल तो आप करें ही, और जो ये रिजल्ट आएगा इसे आप याद रखिएगा, याद रखिएगा। देखो क्या लिखा है, if the algebraic sum of perpendicular from three non collinear points on a variable line vanishes then the variable line passes through. याद रखिएगा आंसर, इसको नोट करके, नोट करके इस क्वेश्चन को ही नोट करके लिखिए कि अगर कहीं भी इस, इस तरह का टर्म लिखा है कि किसी वेरिएबल लाइन का तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस का सम कभी वेनिसेस मतलब जीरो लिखा है, ठीक, तो वो, वो जो होगा हमेशा सेंट्रॉयड से वेरिएबल लाइन पास होता है। उन तीनों पॉइंट जो है ए बी सी, ये तीनों पॉइंट इसके सेंट्रॉयड से पास होता है। मतलब ये आप नोट कर लीजिए, फिर इसको हम लोग ट्राई करेंगे कि ये सेंट्रॉयड से कैसे पास हो रहा है। एक वेरिएबल लाइन है, A x plus b y plus c बराबर जीरो मान लिए। तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट है, x one y one, x two y two, x three y three, मान लो इस तरह कुछ है। अल्जेब्रिक सम का मतलब होता है कि बिना मॉड लगाए जो आएगा वो लेना है ना सर। तो ए का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, बी का परपेंडिकुलर डिस्टेंस और सी का परपेंडिकुलर डिस्टेंस, इस लाइन से तीनों का परपेंडिकुलर डिस्टेंस का सम जीरो दिया है। और अल्जेब्रिक डिस्टेंस लेना है मतलब बिना मॉड लगाए। वैसे तो आपको पिछले के पिछले क्लास में बताए थे लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर के फॉर्मूला में मॉड होता है, लेकिन बिना मॉड लगाए करना है। अल्जेब्रिक लिखा हो तो बिना मॉड लगाए, ठीक। तो ये आएगा a x one b y one plus c upon under root a square plus b square. Second point का आएगा a x two b y two plus c upon under root a square plus b square. Third point का distance a x three b y three plus c upon under root a square plus b square is equal to zero. ये सवाल वाला दिया है, ठीक। तो अब ये डिनोमिनेटर में जो है उधर जाएगा, सब जीरो हो जाएगा। ए के साथ आएगा देखो x one plus x two plus x three, a x one a x two a x three, तो ए के साथ x one plus x two plus x three, b के साथ y one plus y two plus y three plus three c is equal to zero. अब कंसेप्ट क्या बताए हैं, कांस्टेंट को सेम बनाओ। तो कांस्टेंट यहाँ है सी, लाइन को देखो, लाइन क्या माने हैं a x plus b y plus c, तो कांस्टेंट है सी, यहाँ थ्री सी है, तो तीन से पहले कर लो डिवाइड, तो आ जाएगा x one plus x two plus x three by three, y one plus y two plus y three by three plus c is equal to zero. ठीक है सर, कांस्टेंट बन गया सेम। कंपेयर करो ए एक्स, एक्स के जगह x one plus x two plus x three by three, y के जगह y one plus y two plus y three by three. ये क्या होता है सबको याद होगा, x one plus x two plus x three by three, y one plus y two plus y three by three, तीनों पॉइंट से जो ट्रायंगल फॉर्म होगा उसका सेंट्रॉयड होता है। तो इसमें आपसे यही पूछा था कि लाइन हमेशा किस पॉइंट से पास होगा, तो वो तीनों पॉइंट से जो ट्रायंगल फॉर्म होगा उसके सेंट्रॉयड मतलब जी से पास होगा। तो इसका आंसर क्या आएगा, ए आंसर। क्लियर है सबको? क्लियर क्लियर। याद रखिएगा ऐसा सवाल पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट, रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ऐसे कहीं लिखा है कि तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट का किसी गिवन लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस का सम जीरो है और पूछे कि बताओ लाइन किस पॉइंट से पास होगा, तो आंसर बता देना तीनों पॉइंट जो नॉन कोलिनियर दिया है उसके सेंट्रॉइड से पास होगा। खत्म, क्लियर।
ओके, नेक्स्ट एग्जांपल एक और ट्राई कर लेते हैं। So that the straight line given by, ये लिखा है x a plus two b y a plus three b is equal to a plus b. A और बी के डिफरेंट वैल्यू के लिए हमेशा एक फिक्स्ड पॉइंट से पास होगा। कुल मिला के आपको ये दिखाना है कि जो ये है ये हमेशा एक फिक्स्ड पॉइंट से पास होगा। तो उसी तरह का कुछ बन जाएगा जैसा हम लोग आज पहला सवाल किए थे। सबको इधर लाओ एल एच एस साइड, फिर ए के साथ देखो क्या आएगा। देखो ए इधर जब लाएँगे तो ये आएगा a x plus two b x, a y plus three b y minus a minus b. A और बी को एल एच एस साइड लाए। फिर ए के साथ देखो क्या है, यहाँ एक्स है, फिर यहाँ वाई है और यहाँ माइनस वन है। बी के साथ देखो टू एक्स है, थ्री वाई है, माइनस वन है। तो ये कुछ इस तरह का बनेगा, lambda L one plus mu L two बराबर zero, lambda L one plus mu L two बराबर जीरो, एल वन और एल टू के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास होता है। तो इसमें एल वन क्या है, x plus one minus x plus y minus one बराबर जीरो और two x plus three y minus one बराबर जीरो। इन दोनों लाइन को सॉल्व करो, आपको इंटरसेक्शन पॉइंट मिल जाएगा और जो इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा वही फिक्स्ड पॉइंट होता है। क्लियर? तो इस तरह का सवाल उम्मीद करते हैं आप कर लेंगे Family of Lines वाले। इसमें आप बस इतना ध्यान रखिए कि दो ही सवाल इसमें पूछता है। एक रिलेशन देके, रिलेशन जैसे ये सवाल है, रिलेशन देके आपसे पूछेगा कि वो फिक्स्ड पॉइंट बताओ जिससे ये पास होगा। तो हमेशा आप lambda L one plus mu L two जैसा बनाना, एल वन एल टू दोनों लाइन मिल जाएगा, फिर लाइन का इंटरसेक्शन पॉइंट निकालो, उसी पॉइंट से पास होता है। एक सवाल ये बनता है। दूसरा सवाल रिलेशन आपको मान लो अपने से कहीं निकालना हो तो कांस्टेंट को सेम बना के कंपेयर कर देना, फिक्स पॉइंट आ जाएगा। ठीक है सर, ये दो बात याद रखेंगे, Family of Lines वाले सवाल कर लेंगे। आगे अब बढ़ते हैं, Equation of Bisectors, next topic देखते हैं। Equation of Bisectors कैसे निकालेंगे। अगर दो लाइन दिया है तो दो बाइसेक्टर मतलब एंगल बाइसेक्टर, दो लाइन के बीच में हमेशा दो एंगल बनता है। जैसे ये दो लाइन है, इन दोनों लाइन के बीच में ध्यान से देखिए सर, तो दो एंगल बना है, एक ये वाला एंगल और दूसरा ये वाला एंगल। अगर दोनों परपेंडिकुलर नहीं है तो एक एंगल हमेशा Acute angle बनता है, दूसरा एंगल Obtuse angle बनता है। तो दो बाइसेक्टर भी होते हैं, हम लोग ये मान के हमेशा करेंगे परपेंडिकुलर नहीं है, अपने से अगर करना है तो परपेंडिकुलर क्यों देगा। एक Acute angle बनता है, दूसरा Obtuse angle बनता है। ठीक सर, तो एक बाइसेक्टर Acute angle का होगा और दूसरा Obtuse angle का। तो दोनों बाइसेक्टर का हम लोग फिगर ड्रॉ करते हैं। एक इस एंगल का बाइसेक्टर होगा मान लो इसका नाम बी वन डाल दिए हैं एंगल बाइसेक्टर का, एक इस एंगल का बाइसेक्टर होगा, इसका नाम मान लो बी टू डाल दिए। ठीक है सर, दोनों बाइसेक्टर बी वन और बी टू नाम डालें। ठीक, अब हमें इस बाइसेक्टर का इक्वेशन निकालना है और दोनों लाइन का मान लो इक्वेशन आपको गिवन है। इस लाइन के इक्वेशन है ए एक्स या A one x B one Y plus C one बराबर जीरो। दूसरे लाइन के इक्वेशन है A two x plus B two Y plus C two बराबर जीरो। और आपको लिखना क्या है, Bisector B one B two का इक्वेशन। ठीक, एंगल बाइसेक्टर है तो ये एंगल को आधा आधा करेगा, मतलब ये theta by two theta by two, अगर ये थीटा है तो ये वन एट्टी माइनस थीटा आधा आधा करेंगे, ninety minus theta by two, ninety minus theta by two. एक बात और ध्यान रखिएगा, ये बी वन बी टू के बीच का एंगल चेक करो, ये 90 आ रहा होगा। देखो ये 90 minus theta by two, theta by two, पूरा एंगल कितना 90। तो बाइसेक्टर्स जो होते हैं ऑलवेज क्या होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। B one B two are always perpendicular to each other. ठीक, अब इक्वेशन के विषय में सोचते हैं हम लोग। बाइसेक्टर के ऊपर अगर कोई पॉइंट ले, मान लो एक्स कामा वाई, और ये हम लोग कह रहे हैं कि जो एक्स वाई पॉइंट है ये बाइसेक्टर के ऊपर कहीं भी घूम सकता है, मतलब उसको फ्रीडम मिला है कि बाइसेक्टर के ऊपर तुम घूमो, मतलब ये कुल मिला के लोकस निकालना है। एक्स वाई का याद ही होगा, लोकस का मतलब क्या होता है, जिस पाथ पे मूव करे उस पाथ का इक्वेशन। तो हम लोग ये मान के चल रहे हैं कि एक्स वाई बाइसेक्टर के ऊपर मूव कर रहा है, तो जो एक्स वाई का पाथ आएगा वही बाइसेक्टर का इक्वेशन आएगा। अब कुछ ऐसा प्रॉपर्टी दिखा दें जो सिर्फ बाइसेक्टर पर रहेगा तभी ट्रू होगा, तो दिखा देंगे हाँ यार कि ये बाइसेक्टर पे जब मूव करेगा तभी ये प्रॉपर्टी ट्रू है, तो बाइसेक्टर का इक्वेशन मिल जाएगा। सुनो, अब अगर हम लोग एक्स वाई से पहले लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करें और दूसरे लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करें, एक्स वाई पॉइंट से दोनों जो गिवन लाइन है उस पर परपेंडिकुलर ड्रॉप किए हैं। अच्छा, अब देखो ये थीटा बाई टू, ये थीटा बाई टू, ये 90, ये 90, तो ये 90 माइनस थीटा बाई टू, ये 90 माइनस थीटा बाई टू, और ये साइड देखो क्या है, दोनों में कॉमन है, मतलब दोनों ट्रायंगल हो जाएगा कॉन्ग्रुएंट। दोनों ट्रायंगल क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल। तो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में फिर सारे बराबर ही होते हैं, मतलब ये वाला साइड इस वाले साइड के बराबर हो जाएगा। और ये तभी ट्रू होगा प्रॉपर्टी जब पॉइंट कहां पे मूव करे, बाइसेक्टर पे। तो जो एक्स वाई का लोकस आएगा यही क्या होगा, बाइसेक्टर का इक्वेशन। तो हम लोग को बस इतना पता है कि अगर एक्स वाई बाइसेक्टर पर रहेगा तो दोनों लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस बराबर होगा, तो दोनों लाइन का लेंथ आप परपेंडिकुलर कर देंगे बराबर। अच्छा, कोई सोचे अगर इस बाइसेक्टर पर रहेगा तब, अरे इस बाइसेक्टर पर रहेगा तब भी लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर बराबर होगा, चेक कर लो, इसमें भी कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल बनेगा। तो ये प्रॉपर्टी दोनों बाइसेक्टर के लिए ट्रू है, तो एक्स वाई का लोकस जो आएगा वो दोनों बाइसेक्टर का इक्वेशन देना चाहिए। तो चलो एक्स वाई का दोनों लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालते हैं। तो A one x, B one Y, C one perpendicular distance वाला फॉर्मूला लगा रहे हैं sir, under root A one square plus B one square.
उधर आएगा mod a two x b two y c two under root a two square plus b two square. अब जो भी एक्स वाई का लोकस आएगा वही बाइसेक्टर का इक्वेशन होगा। तो लोकस ऑफ एक्स वाई और Equation of Bisectors. अच्छा, यहां एक बात ध्यान दिए, बाइसेक्टर्स बोल रहे हैं इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि यहां से ध्यान से देखो दो लाइन आएगा। ये मॉड जब हटाएंगे दोनों साइड से तो प्लस माइनस से हटेगा। तो मॉड अब हटा के लिखते हैं a one x b one y plus c one under root में a one square plus b one square, R H S side आएगा plus minus a two x plus b two y plus c two under root a two square plus b two square. यही होता है Equation of Bisectors. बहुत ही आसान है, याद भी रखना बहुत ही आसान है। अगर आपको बाइसेक्टर का इक्वेशन लिखना है तो जो दोनों लाइन दिया हो उसमें दोनों एक्स वाई के कोफिशिएंट के स्क्वायर का सम जो आएगा रूट में उससे डिवाइड कर दो और प्लस माइनस लगा दो, वही होता है बाइसेक्टर का इक्वेशन। समझ में आया? बोलिए सब लोग। बाइसेक्टर का इक्वेशन लिखना आसान लग रहा है आपको? बाइसेक्टर के ऊपर एक पॉइंट लो, दोनों ही लाइन का लेंथ ऑफ परपेंडिकुलर क्या कर दो बराबर, वो पॉइंट एक्स वाई ले लो क्योंकि इक्वेशन लिखना है तो एक्स वाई ले लो, सिंपल सा। अच्छा एक बात और ध्यान दो, यहां पे देखो प्लस माइनस आया है, प्लस माइनस से दो लाइन आएगा, एक प्लस साइन से आएगा दूसरा माइनस साइन से, और आना भी चाहिए था दो लाइन क्योंकि दो बाइसेक्टर है बी वन और बी टू, तो दो बाइसेक्टर अगर है तो दो लाइन आना चाहिए। तो बाइसेक्टर का इक्वेशन एक प्लस से आएगा दूसरा माइनस से आएगा। अब अभी तक लेकिन ये बात हम लोग को समझ में नहीं आया है कि यार प्लस से किसका आएगा माइनस से किसका आएगा, मतलब जो Acute angle bisector है वो प्लस से आएगा कि माइनस से आएगा, या ऑब्ट्यूस वाला प्लस से आएगा कि माइनस से आएगा। उसमें एक दो सवाल और पूछता है कि Origin containing bisector बताओ, प्लस से आएगा कि माइनस से आएगा। या कभी-कभी एक बार ऐसे भी सवाल आया था, किसी point alpha comma beta, alpha beta का वैल्यू कुछ दिया था, किसी पॉइंट कंटेनिंग बाइसेक्टर कैसे निकालेंगे। तो हम लोग सारे केस जितने पॉसिबल है उसको अलग-अलग देखेंगे। तो पहला case, Bisector of angle containing the origin. अगर दो लाइन के बीच में Origin आ रहा है, जैसे मान लो ये दो लाइन है, इसका मतलब पहले समझो, a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो, दूसरा लाइन है a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो, सही है सर। अगर मान लो कि Origin यहां पे, इन दोनों लाइन के बीच में यहां पे, तो ऐसे, ऐसे जो लिखा होता है ना कि Bisector of Angle containing the Origin, इसका बस इतना मतलब होता है, कुछ लोग गलत समझ जाते हैं, गलत ये समझ जाते हैं, सोचते हैं कि बाइसेक्टर के ऊपर Origin है। ना ना ना, अगर ऐसे कहीं लिखा है कि Equation of Bisector containing Origin between two lines, मतलब Origin दोनों लाइन के बीच में कहीं पे है और जिस लाइन एंगल में आएगा, या ऐसा समझो जिस एंगल में Origin आएगा उस एंगल का बाइसेक्टर लिखना है। जैसे मान लो इन दोनों लाइन के बीच में Origin यहां है, तो ये वाले एंगल का बाइसेक्टर हमें लिखना है, ये वाला, इससे हमें मतलब नहीं है दूसरे वाले से, ये मतलब होता है। जैसे अगर कोई कहे सर अच्छा अगर Origin यहां आ जाए तब, अरे यहां आ जाएगा तब ये वाला बाइसेक्टर लिखना है, सही है ना। तो अब हम लोग सीखेंगे कि Origin containing bisector कैसे लिखा जाता है। ये पहले समझ गए, कंटेनिंग बाइसेक्टर का मतलब दोनों लाइन के बीच में कहीं बाइसेक्टर के Origin लाई करेगा, बाइसेक्टर के ऊपर से कोई मतलब नहीं, ठीक। तो इसमें देखो स्टेप कुछ होता है, मैं एकदम सटीक तरीका इसका बताऊंगा, जैसे आपको कोई सवाल गलती नहीं हो, सारे क्वेश्चन आप कर लेंगे। तो इसमें कुछ स्टेप होता है, उसको अगर आप फॉलो करते हुए करेंगे सारे क्वेश्चन एकदम सही सही आएगा। अगर Origin containing bisector आपको लिखना है तो इसके लिए स्टेप होता है कुछ, लिख लीजिए, लिखो स्टेप वन। अगर आपको Origin containing bisector लिखना है तो उसके लिए क्या करते हैं। अच्छा, इसमें हम लोग स्टेप स्टेप ये सब क्या सीख रहे हैं समझ रहे हो। ये देखो जो अभी बाइसेक्टर लिखे हैं, ये दो बाइसेक्टर आया प्लस और माइनस से। तो अब हम लोग ट्राई ये करने का कोशिश करेंगे कि दोनों बाइसेक्टर जो प्लस माइनस से आया है इसमें से कौन सा बाइसेक्टर होगा जो Origin containing होगा, समझ गए ना, ये लिखने का कोशिश कर रहे हैं। तो Origin containing bisector अगर आपको बताना है तो उसके लिए क्या करते हैं, स्टेप वन लिखो, make C one and C two both positive, make C one and C two both positive. C one C two क्या है यार, ये है सी वन सी टू जो कांस्टेंट रहे, इसको क्या बना लो, पॉजिटिव, ठीक। Step two, step two, rewrite the equation of lines. क्या करो, rewrite the equation of lines, rewrite the equation of lines. दूसरा स्टेप, जैसे अगर मान लो लाइन के इक्वेशन ऐसे दिया है, तो ये देखो क्या है, निगेटिव है, तो माइनस से गुणा करके पहले पॉजिटिव बनाओ। तो अब इक्वेशन जो नया लिखे हैं ये यूज करना है फार्मूला में, यानी कि पुराना वाला यूज कर लो। इसीलिए स्टेप टू क्या लिखवाए हैं कि इक्वेशन को फिर से लिखो, अगर कभी निगेटिव रहे तो माइनस से गुणा करके पॉजिटिव बनाओ, फिर जो नया इक्वेशन है वो वाला लेना है, ठीक। Step third, Bisector with positive sign, bisector with positive sign will contain origin between two lines. Step third, bisector with positive sign will contain origin between two lines. मतलब ये प्लस माइनस में जो प्लस, प्लस माइनस हम लोग लिखे थे उसमें से प्लस साइन वाला Origin containing bisector होता है, समझ गए।
जैसे मान लो पहला लाइन यही रहे, दूसरा लाइन आपको ये दिया है बारह एक्स कुछ भी मान लो ये, ये दो लाइन के बाइसेक्टर का इक्वेशन आपको बताना है, और ऐसा बाइसेक्टर लिखो जो दोनों लाइन के बीच में Origin को कंटेन करे। तो पहले काम क्या करेंगे, कांस्टेंट को पॉजिटिव बनाएंगे। तो यहाँ तो माइनस से गुणा करके देखो पॉजिटिव बना लिए, इसमें भी माइनस से गुणा करके पॉजिटिव बना लो, ठीक है सर। अब बाइसेक्टर जो प्लस साइन से आएगा, बाइसेक्टर का इक्वेशन लिखना आपको सिखाए हैं, जो भी लाइन अब नया है उसको यूज करना, पहला बात लोग ये भूल जाते हैं। नीचे बस under root a square plus b square से डिवाइड कर दो, और प्लस माइनस में क्या लो, प्लस, नीचे under root a square plus b square से डिवाइड, ये कितना आ जाएगा तेरह। यही हो गया आंसर, Origin containing Bisector. सही है ना। जो भी बाइसेक्टर का इक्वेशन अगर आपको लिखना है, Origin containing Bisector है, तो पहला step C one C two को पॉजिटिव बना लिए, उसके बाद बाइसेक्टर का इक्वेशन प्लस साइन से लिखो, काम हो गया खत्म। ठीक, चलो आगे बढ़ते। Equation of that bisector of the angle between two lines which contain a given point. अभी जो बता रहे थे कि Origin क्या है, Origin एक पॉइंट है जीरो कामा जीरो। अब Origin के जगह कोई और पॉइंट हो सकता है two comma three, five comma four, कहे कि इसको कंटेनिंग बाइसेक्टर लिखो। तो उसके लिए देखो क्या करते हैं, जैसे मान लो अगर आपको दो लाइन गिवन है, a one x b one y c one बराबर zero, a two x b two y c two बराबर जीरो। अगर मान लो एक गिवन पॉइंट है अल्फा बीटा यहां पे, तो इन दोनों लाइन के बीच में अल्फा बीटा देखो आ रहा है, तो कुल मिला के हमें ये बाइसेक्टर बताना है। अगर ऐसे लिखा है कि equation of bisector containing alpha beta between two lines, ठीक, तो हमें ये बाइसेक्टर का इक्वेशन बताना है। अब सोचना ये है कि जो प्लस माइनस है उसमें किस साइन से ये आएगा। तो उसके लिए स्टेप क्या होता है, स्टेप ये जो स्टेप लिखवा है ना इसको याद रखिएगा, सब सवाल लग जाएगा। स्टेप वन लिखो, इसके लिए क्या रूल होता है। स्टेप वन, इसमें सी वन सी टू को पॉजिटिव कुछ नहीं बनाते लोग। Origin वाले में जो हम लोग कहते हैं सी वन सी टू में पॉजिटिव बनाते हैं, इसमें भी बनाने लगते हैं, वो हो जाएगा गलत। कुछ नहीं बनाओ, बस क्या करो अल्फा बीटा को दोनों लाइन में रख दो। पहला स्टेप लिखो, लेट, लेट एस वन बराबर, स्टेप वन लिखना, लेट एस वन बराबर अल्फा बीटा को इसमें रखने के बाद जो आएगा उसका नाम रख दिए S one, a one alpha b one beta plus c one, and S two बराबर a two alpha b two beta plus c two. क्या किए हैं, अल्फा बीटा को इसमें और इसमें सेटिस्फाई कर दिया। ठीक, लेट स्टेप वन लिखना, let S one and S two is this, let S one and S two, ये दोनों लिख लो।
क्या किए हैं समझ गए ना, एस वन एस टू कैसे निकाले हैं, अल्फा बीटा को दोनों लाइन में रख के निकाल लो। मतलब किसी पॉइंट कंटेनिंग Bisector लिखना हो तो पहला स्टेप क्या करो, पॉइंट को रख दिया करो दोनों लाइन में, ठीक। फिर लिखो step 2, if S1 and S2 have same sign, if S1 and S2 have same sign, then bisector with positive sign, then bisector with positive sign will contain point alpha comma beta between two lines. Then bisector with positive sign will contain point alpha comma beta between two lines. अगर अल्फा बीटा को आप दोनों लाइन में रख दिए, रखने के बाद उसका नाम एस वन एस टू रख दिए, उसका अगर एस वन एस टू का साइन सेम आता है, मतलब ये पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, ये निगेटिव ये negative, then bisector with positive sign will contain point alpha comma beta between two lines. और कोई कहे सर अपोजिट आया तब, तब निगेटिव वाला हो जाएगा। तो अगला अपने से लिख सकते हैं स्टेप थर्ड में, if S one and S two have opposite sign then bisector with negative sign will contain point alpha comma beta between two lines. If S1 and S2 have opposite sign, then bisector with negative sign will contain point alpha comma beta between two lines. ये तरीका होता है। Third, acute angle and obtuse angle bisector कैसे देखेंगे, वही बता दिए कि दो लाइन अगर आपको गिवन है तो एक एंगल क्या रहेगा एक्यूट और दूसरा क्या रहेगा ऑब्ट्यूस। तो एक एंगल Acute angle Bisector होगा, दूसरा Obtuse angle Bisector होगा। पहले लाइन की equation A one x plus B one Y plus C one, दूसरे का A two x plus B two Y plus C two. अब हमें Acute angle, मान लो कोई भी ये वाला Acute angle है, ये वाला Obtuse angle है, तो Acute angle Bisector कैसे आएगा, Obtuse angle Bisector कैसे आएगा, ये हम लोग कैसे निकालते हैं। कुल मिला के खोजना ये है कि जो प्लस माइनस है उसमें से किस साइन से आएगा। तो इसके लिए स्टेप क्या होता है लिखो, step 1, make C one and C two both positive. C one C two समझिए गए अब आप लोग, constant. Make C one and C two both positive. Step 2, step 1 लिख लिए, make C one and C two both positive. Step 2, rewrite the equation of lines, rewrite the equation of lines, rewrite the equation of lines. Step 3 लिखो, calculate the value of, calculate the value of A one A two plus B one B two, A one A two plus B one B two. A one A two मतलब एक्स एक्स के कोफिशिएंट का multiply, B one B two Y Y के कोफिशिएंट का multiply. Calculate the value of A one A two plus B one B two. इसको अगर कैलकुलेट किए, मान लो आ गया पॉजिटिव, तो इस केस में, इस केस में जो प्लस माइनस में प्लस साइन से आता है वो Obtuse angle Bisector होता है, और जो माइनस साइन से आता है, माइनस साइन से, वो Acute angle bisector होता है। और अगर इसका वैल्यू निगेटिव आएगा, निगेटिव, तो बस एक याद रखो, दूसरा उसका उल्टा हो जाएगा। निगेटिव आएगा तो प्लस से एक्यूट का आता है और फिर माइनस से ऑब्ट्यूस का होता है। A one A two plus B one B two का वैल्यू कैलकुलेट करो, अगर वो पॉजिटिव आ गया तो Obtuse angle bisector plus minus में प्लस साइन से लेंगे और Acute angle bisector minus sign से लेंगे। एक याद रखना, ऐसे लोग को कंफ्यूजन हो जाता है, भूल जाते हैं। किसी एक को याद रखना, दूसरा याद रखना उसका उल्टा, जिसको आप कंफर्टेबल हो। जैसे मान लो किसी को ये याद हो रहा है तो ये उसका उल्टा हो जाएगा, ठीक। तो ये Acute angle Obtuse angle bisector लिखने का तरीका होता है। अब इसका कुछ एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे कि आखिर ये जो बताए हैं, कहानी लिखवाए हैं, ये चल क्या रहा है। अच्छा, कोई एक लोग पूछते हैं कि सर अगर ये जीरो आ जाए तब क्या होगा? A one A two plus B one B two अगर जीरो आ जाए तब? अरे जीरो आएगा नहीं, अगर जीरो आ जाएगा ना तो दोनों लाइन हो जाएंगे परपेंडिकुलर। अगर दोनों लाइन परपेंडिकुलर हो गए तब Acute angle Obtuse angle उसके बीच में बनेगा नहीं, तो उसका Bisector कैसे लिखेंगे? बात समझ रहे हो ना? इसीलिए A one A two plus B one B two हम लोग दो केस लेके चलते हैं, या पॉजिटिव या निगेटिव। सबको याद ही होगा, बताए थे A one A two plus B one B two zero हो तो दोनों लाइन क्या होते हैं, परपेंडिकुलर। नोट कर लिए, यहां तक नोट कर लिए सर। इसका एग्जाम्पल देखेंगे हम लोग। ये एक पॉइंट और है, इसको भी नोट कर लो, तब एग्जाम्पल हम लोग करते हैं। Equation of straight line passing through x one y one and equally inclined with the lines a one x plus b one y plus c one बराबर zero and a two x plus b two y plus c two बराबर zero are those which are parallel to the bisector between the two lines and passing through the point P. मतलब कहने का ये है, अगर कभी आपको ऐसा क्वेश्चन में लिखा है कि एक लाइन है किसी पॉइंट से पास हो रहा है, किसी पॉइंट से पास हो रहा है और दो गिवन लाइन के साथ इक्वली इंक्लाइंड है, दो गिवन लाइन के साथ इक्वली इंक्लाइंड है, तो ये वो लाइन होता है जो दोनों लाइन के Bisector के पैरेलल होता है। जैसे दो लाइन है, दो लाइन, इसके बीच में एक एंगल ये बनेगा, एक एंगल ये बनेगा, तो एक इस एंगल का Bisector होगा, एक इस एंगल का Bisector होगा, ठीक है सर। अब मान लो एक, एक लाइन है जो किसी गिवन पॉइंट से पास हो रहा है, जैसे मान लो ये पॉइंट इससे पास हो रहा है और इन दोनों लाइन के साथ इक्वली इंक्लाइंड है, तो ये जो लाइन होगा ना, ये इस वाले Bisector के पैरेलल होगा। ये लाइन इस Bisector के क्या होगा, पैरेलल। एंगल चेक कर सकते हो, आसानी से पता चल जाएगा ये पैरेलल आएगा। उसी तरह, उसी तरह एक लाइन और पॉसिबल है, देखो ऐसे, तो ये वाला जो लाइन है, अरे इस पॉइंट से देखो ना ऐसे भी जा सकता है, देखो सेम एंगल बना रहा है, अल्फा अल्फा, ये अल्फा नहीं होगा, मान लो थीटा थीटा, तो ये वाला इसके पैरेलल होता है। ठीक, मतलब अगर ऐसा कहीं लिखा है, ये बस याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा इस पॉइंट को कि किसी पॉइंट से कोई लाइन जा रहा है और दो लाइन के साथ इक्वल एंगल बना रहा है, तो वो लाइन जो होता है एंगल बाइसेक्टर के पैरेलल होता है, एंगल बाइसेक्टर के पैरेलल। तो जैसे अगर आपको पॉइंट दिया है, अगर लाइन का इक्वेशन लिखना है क्या चाहिए, स्लोप, पॉइंट तो दिया ही है जिससे पास हो रहा है, तो स्लोप कैसे आएगा, एंगल बाइसेक्टर का स्लोप निकाल लो, एक प्लस माइनस दोनों साइन से दो आएगा, और एंगल बाइसेक्टर का अगर स्लोप आ गया तो उसी के पैरेलल ये लाइन है तो उसका लाइन का स्लोप आ जाएगा, पॉइंट दिया ही है, इक्वेशन लिख लोगे। ठीक है सर, चलो ये बस आपको दिखाने के लिए बनाए हैं, ये नाइन टेंथ में भी पढ़े होगे, थ्योरम ये होता है, अगर फिगर बनाओगे अपने आप दिख जाएगा, पैरेलल होगा। नेक्स्ट एक एग्जांपल ट्राई करो आप, find the equation of bisector of obtuse angle between the lines. इन दोनों लाइंस के बीच में ऑब्ट्यूस एंगल जो बनेगा उसके बाइसेक्टर का इक्वेशन बताना है। Find the equation of bisector of obtuse angle. तरीका क्या बताएँ आपको, सी वन सी टू। अब देखो अभी इस सवाल को कर रहे हैं, अगर मान लो किसी को लिखने में प्रॉब्लम आया हो या कम समझ में आया हो तो सवाल से समझ सकते हो कैसे सॉल्व करेंगे। पहला स्टेप क्या लिखवाए थे, सी वन सी टू को पॉजिटिव बनाओ, तो सी वन तो देखो ऑलरेडी पॉजिटिव है, अरे प्लस सेवन है भाई, ये लाइन देखो ना, मतलब इसमें कुछ नहीं करना आपको, सी वन ऑलरेडी पॉजिटिव है। सी टू देखो पॉजिटिव नहीं है तो इसमें माइनस से गुणा कर दिया, सी टू को बना लिए पॉजिटिव। लाइन का इक्वेशन फिर से लिख चुके हैं, मतलब नया लाइन अब ये बन गया। ठीक, third step A one A two plus B one B two calculate करते हैं। ए वन ए टू देखो कितना आया, minus thirty six, B one B two कितना आया ट्वेंटी, तो ये आ गया माइनस सिक्सटीन, माइनस सिक्सटीन मतलब आ गया निगेटिव, माइनस सिक्सटीन मतलब आ गया negative. A one A two plus B one B two आ गया निगेटिव। ठीक, और अभी जो लिखवाए थे कहानी कि A one A two plus B one B two अगर पॉजिटिव हो तो ऑब्ट्यूस वाला प्लस से, एक्यूट वाला माइनस से आता है, और अगर निगेटिव हो तब, निगेटिव हो तो उल्टा, एक्यूट वाला प्लस से, ऑब्ट्यूस वाला माइनस से आता है। तो ऑब्ट्यूस वाला किससे आएगा, माइनस से आएगा, माइनस से लिखो आंसर देखो, three x minus four y plus seven under root A square plus B square पाँच आ जाएगा, और यहाँ माइनस साइन ले लो, minus twelve x minus five y plus two, नीचे under root A square plus B square thirteen, तो ये इसका हो गया करेक्ट आंसर। समझ में आया सबको? A one A two plus B one B two का वैल्यू कैलकुलेट करो, अगर वो पॉजिटिव आएगा तो ऑब्ट्यूस वाला प्लस से आता है, लेकिन इस केस में निगेटिव आया तो ऑब्ट्यूस वाला माइनस से आएगा। Obtuse angle bisector लिखना था, समझ में आ गया होगा सबको, क्लियर है?
ओके, एक क्वेश्चन चलो और ट्राई करते हैं। If the line ax plus by plus p बराबर 0 and x cos alpha plus y sin alpha equal to p enclose an angle pi by 4 and the line इतना meets them at the same point, यहाँ them रहेगा, at the same point, then find the value of a square plus b square. अच्छा, कहानी अगर पूरा पढ़े हैं आप तो ये जो लाइन है और ये जो लाइन है ये एक दूसरे के साथ 45 डिग्री बना रहा है। अच्छा, और ध्यान से देखिए ये लाइन और ये लाइन आपस में परपेंडिकुलर है। इसका स्लोप है माइनस कॉट अल्फा और इसका स्लोप है कितना, टेन अल्फा। तो माइनस कॉट अल्फा और टेन अल्फा प्रोडक्ट माइनस वन आएगा, मतलब दोनों लाइन परपेंडिकुलर होगा। मतलब कुछ इस तरह का केस है। ये जो लाइन है x cos alpha y sine alpha is equal to p, ये लाइन है x sine alpha minus y cos alpha, ये लाइन है a x plus b y plus p. ठीक है सर, ये दोनों लाइन के बीच का एंगल दिया था पाई बाई फोर, और हम लोग ढूंढ ही लिए कि यार ये दोनों लाइन परपेंडिकुलर है तो ये भी पाई बाई फोर होगा, सही ना, आधा आधा करेगा। अब इन दोनों लाइन का एंगल बाइसेक्टर जो है वो ये लाइन है, आधा आधा किया देखो एंगल को 45 45 में, तो इन दोनों लाइन का एंगल बाइसेक्टर का इक्वेशन लिखो, x cos alpha plus y sine alpha minus p, नीचे under root a square plus b square cos square alpha plus sine square alpha one आएगा, तो इधर plus minus x sine alpha minus y cos alpha आएगा। ठीक, अब प्लस माइनस में, प्लस और माइनस में किसी भी एक साइन का यूज करो क्योंकि दोनों से सेम आंसर आएगा, क्योंकि एक्यूट ऑब्ट्यूज का चक्कर नहीं है, जब परपेंडिकुलर रहेगा ना तो दोनों को से सेम आंसर आता है, चाहे जो लो। तो चलो प्लस ही लेके करते हैं या माइनस, जो आपको अच्छा लगे। चलो प्लस लेते हैं, प्लस लेंगे एक साइड लाओ तो आ जाएगा x cos alpha minus sine alpha, सही है सर। अच्छा ये प्लस लेंगे तो ये इधर आएगा प्लस हो जाएगा, y के साथ sine alpha plus cos alpha minus p equal to zero. ठीक, और लाइन में भी माइनस बना लो, a x minus a x minus b y minus p, फिर कांस्टेंट को सेम बना ली। अब कंपेयर कर दो, माइनस ए का वैल्यू है, माइनस ए का वैल्यू है cos alpha minus sine alpha, और माइनस बी का वैल्यू है sine alpha plus cos alpha. दोनों को स्क्वायर करके जोड़ दो क्योंकि हमें a square plus b square चाहिए। तो a square plus b square अगर स्क्वायर करके जोड़ेंगे, cos square alpha plus sine square alpha one, cos square alpha plus sine square alpha one, मतलब कितना आ गया टू, और two cos alpha sine alpha और यहाँ minus two cos alpha sine alpha हो जाएगा कैंसिल, मतलब a square plus b square का वैल्यू कितना, टू के बराबर। यही इसका आंसर। क्लियर है सबको?
इसमें एंगल ढूंढना आपको जरूरी था, अगर एंगल नहीं दिखेगा तब हो जाएंगे प्रॉब्लम में। जैसे ये और ये लाइन के बीच का एंगल 90 था, स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन, ये दिखना जरूरी है क्योंकि इन दोनों के बीच का एंगल 45 दिया है, तो ये पूरा 90 है तो ये 45 हो गया, मतलब ये एंगल बाइसेक्टर इन दोनों का ये बन गया। एंगल बाइसेक्टर का इक्वेशन निकालो, कंपेयर करो, आंसर। तो आज इतना ही करेंगे, बाकी फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you very much, thank you.
On STUON, study is always on. Concepts के बेहतर रियलाइजेशन के लिए STUON पर बने रहिए।